नमस्कार दोस्तों, मैं Sanjeev kumar singh। आज हम कहानी एक ऐसे कहानी के बारे में बात करेंगे जो समय से पहले किसी को कुछ नहीं मिलता। अगर आपके जीवन में एक गहरा अंधेरा छाया है तो समझ जाइए कि एक नई सुबह के साथ उजाला आने वाला है। इंतज़ार कीजिए क्योंकि समय से पहले कुछ नहीं होता। ये कहानी से आप बहुत कुछ समझ पाएंगे। एक नगर का राजा थे जिनके पास काफ़ी दौलत थी। राजा ने अपनी बेटी की शादी एक बड़े घर में की थी, परंतु बेटी के भाग में सुख न होने के कारण उसका पति जुआरी शराबी निकल गया, जिससे धन सब धन समाप्त हो गया। बेटी की यह हालत देखकर रानी रोज राजा से कहती कि आप अपने राज की मदद करते हैं, मगर अपनी बेटी की परेशानी में होते हुए उनकी मदद क्यों नहीं करते। राजा कहते हैं कि जब उनका भाग उदय होगा तो अपने आप सब मदद करने को तैयार हो जाएंगे। एक दिन राजा घर से बाहर गए थे, तभी उसका दामाद घर पर आ गया। सास ने दामाद का आदर सत्कार किया और बेटी की मदद करने के विचार उसके मन में आया कि क्यों ना मतू मोतीचूर के लड्डुओं में अशर्फियाँ रख दी जाए। यह सोचकर सास ने लड्डुओं के बीच में अशर्फियाँ दबाकर रख दी और दामाद को चानन टीका लगाकर विदा करते समय पाँच किलो शुद्ध देसी घी उस उसके लड्डू जिसमें अशर्फियाँ थी दिए। दामाद लड्डू को लेकर घर से चला। दामाद ने सोचा कि इतना वजन कौन लेकर जाए, क्यों क्यों ना यहीं मिठाई की दुकान पर बेच दिए जाए। और दामाद ने वह लड्डुओं का पैकेट मिठाई वाले को बेच दिया और पैसे जेब में डालकर चला गया। उधर राजा बाहर से आए तो उन्होंने सोचा कि घर के लिए मिठाई की दुकान से मोतीचूर के लड्डू लेता चलूं। राजा ने अपने मुनीम से बोला कि पाँच किलो मोतीचूर के लड्डू ले लो। फिर फिर मुनीम ने मुनीम ने दुकानदार से लड्डू मांगे। मिठाई वाले ने वही लड्डू का पैकेट राजा को वापस बेच दिया। राजा लड्डू लेकर आए। रानी ने जब लड्डुओं का पैकेट देखा तो रानी ने लड्डू फोड़कर देखे, अशर्फियाँ देखकर अपना माथा पीट लिया।
रानी ने राजा को दामाद के आने से जाने तक और लड्डुओं में अशर्फियाँ छिपाने की बात कह डाली। राजा बोले कि भगवान, मैंने पहले ही समझाया था कि अभी उसका भाग नहीं जागा। देखा, अशर्फियाँ ना तो दामाद के भाग में थी और ना ही मिठाई वाले के भाग में। इसलिए कहते हैं कि भाग से ज़्यादा और समय से पहले ना किसी को कुछ मिला है और ना मिलेगा। इसी इसीलिए ईश्वर जितना दे उसी में संतोष करो। झूला जितने पीछे जाता है उतना ही वह आगे आता है, एकदम बराबर। सुख और दुख दोनों ही जीवन में बराबर आते हैं। ज़िंदगी का झूला पीछे जाए तो डरो मत, वह आगे भी आएगा। किसी की मजबूरियाँ मजबूरिये पे ना हंसिए, कोई भी मजबूरियाँ खरीद कर नहीं ले आता। डरिए वक्त की मार से, बुरा वक्त किसी को बता कर नहीं आता। अकल दिमाग कितनी भी तेज हो, नसीब के बिना नहीं जीत सकती। बीरबल अक्लमंद होने के बावजूद कभी बादशाह नहीं बन सका। शिक्षा, इस कहानी से शिक्षा, ना तुम अपने आप को गले लगा सकते हो, ना ही तुम अपने कंधे पर सर रख कर रो सकते हो। एक दूसरे के लिए जीने का नाम ही ज़िंदगी है। इसलिए वक्त उन्हें दो, तुम्हें जो चाहते हो दिल से। रिश्ता पैसों के मोहताज नहीं होते, क्योंकि कुछ रिश्ते मुनाफा नहीं देते, पर जीवन अमीर ज़रूर बना देते हैं। कहानी, अगर आपको ये कहानी अच्छा लगा तो अपने दोस्त, अगर अपने रिश्तेदार को ये कहानी ज़रूर भेजें और ये वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।